हेलो फ्रेंड्स वेलकम टो एडू मंत्रा मेरा नाम है शुभम गुपता और आज हम साथ मिलकर समझने जा रहे हैं कक्षा दस्वी के हिंदी के काववे खंड के सबसे प्रमुख काव्यों में से एक जिसका नाम है राम लक्षमन परशुराम संबाद यह जो काववे है अब प कि भगवान परशुराम के चरित्र का विशलेशन कीजिए अपनी समझ से बेसिकली जो आपने पोयम पढ़ी राम लक्षमन परशुराम संबाद उससे भगवान परशुराम के जो जो कैलेक्टर स्टिक्स है और मैं यह आपको बताऊंगा हर एक कैलेक्टर स्टिक को हम स्ट भगवान परशुराम के कैरेक्टर स्टिक्स लिखने के क्वेशन आए तो आप यह जरूर लिख सकते हैं पहले पॉइंट में फॉर शूर कि राम लक्षमन परशुराम संबाद जो है वो एक काव्वे है काव्वे का अर्थ क्या होता है काव्वे कवीता दोहे चंद यह भल काव्वे हम उसे कहते हैे पहले कवीता समझें दे की काव्वे कवीता दोहे चंद दोहे और चंद को हम एक कह सकते हैं दोहे और छंद क्या होता है जो couplets या quadrants होता है couplets यान कि क्या qa-do line? Quadrants मतलब क्या? cheats 4-4 lines यान कि 2-2 4-4 line की जो भी पंक्तियां है या जो भी 2-2 या 4-4 line के form में break करके लिखा गया है वो सब दोहे है या छंद आप उन्हें खेसकते हैं अब कावे और कवीता कविता हम किसे कहते हैं कविता जो है वह स्वरचित भी हो सकती है किसी दूसरे से इंसपायर होके कोई सलिमिटेशन नहीं पर 12 लइंसे लिकरके 12ع52 तक आप अगर उस से भी जाद कवीता एक्स्टेंड करते जा रहे हैं तो वह एक काववे बन जाता है यानि कि कवीता का ही एक्स्टेंडेड वर्जन छोटी कवीता नहीं बड़ा कवीता उसे को हम काववे कहते हैं और बहुत सारे काववे की कलेक्शन को महा काववे कहते हैं जैसे कि राम लक्षमन श्री तुलसिदास जी की प्रमुख रचना है राम चरित्र मानस क्या है भगवान श्री राम के चरित्र की उपर लिखी गई है जो उनका उलेख किया गया है पूरा कि उनके जन्म से लेकर के सीता हरंड और फिर रावर देहन ये सब कुछ जो हुआ वो सब इस किताब में जो है उसी को राम चरित्र मानस कहा जाता है श्री राम ये दोशब जो है वो मित्र आ गौशी तुल्सिदास ची के जीवन के सबसे प्रमुख शब थे अनिवेस तुल्सिदास जी ज beenche'd कुछ द Springs की ती की राम करके बाल कांड में यानि कि अगर आप इसे ध्यान से देखेंगे राम चरित्रमानस जो है वो काफी बड़ा काववे है राम चरित्रमानस एक महा काववे है उसमें से एक काववे जो है उसका नाम बालकांड है उस काववे के भी एक छोटे से अंच को आपको दिया गया है पढ़ने के लिए आपको इतना याद रखना है राम चरित्रमानस के बाल कान्स है यह जो पोयम-प्लायम ओक्ट आपकी वह टे जी तरह है। इस इन परम समझते हैं। वे अज़े माताजाना की या माता सीटा का दोनों एक है। माता जानकी का या माता सीता का स्वयमबर हो रहा है, स्वयमबर का क्या चैललेंज रखा गया है, चैललेंज क्या है, जो भी शिव धनुष को उठाएगा और उस पर प्रतियंचा चडाएगा, प्रतियंचा यानि कि क्या धनुष में दो ends होते हैं, एक यहाँ पर, एक यहाँ और जो डोरी होती है धनुष की उसी को प्रतियंचा कहता है, यानि कि एक end में धागा या डोरी बांधनी है और खीज करके दूसरे end पे बांधना है, तो ये जो आप डोरी बांध रहे हैं, इस डोरी को प्रतियंचा कहता है, प्रतियंचा चढ़ाना यानि कि धनुष को उठा और फुकाना और प्रत्याइंचा चडहाना से नहीं उट्वान शिव भगवान शिव का धनुशस नहिंए बहुत इस शक्तिशार यह तहां रामयन में कि मता सीथा के अलावा इसे और को低 उठा पाता था यानि कि राजा जनक भी जो थे उन्होंने क्या किया एक बहुत बड़े ट्रोली पे इस धनुष को लेकर आये थे क्योंकि उनका कोई भी सैनिक वो खुद भी धनुष को नहीं उठा सकते थे कि अब उनकी पुत्री उठा सकती थी, खैर आगे बढ़ते हैं, इसी लिए उन्होंने स्वेमवर में ऐसी शर्त रखी कि वही मेरी पुत्री से विभाग करेगा, जो मेरे पुत्री के समान ही शिव धनुष को उठा सके, खैर हुआ क्या, अब सारे राजा विफल हो गए, भग अमोली धनुष नहीं था, तो उस धनुष की तूटने से काफी प्रचंड उर्जा निकली, उर्जा मतलब क्या एनर्जी निकली, काफी एक्स्ट्रीम्ली पावरफुल एनर्जी और उससे क्या हुआ कि प्रलय मच गया, बिजरिया कड़कने लगी, आप ऐसे याद कर सकते ह दिखाया जाता है, एनिवेस, तो इतनी जोर से आवाज हुई कि भगवान परशुराम जो है, जो दूर बैठेते कहीं, वो सुनकर समझ गए कि जरूर भगवान शिफ के धनुष के साथ छेड़ चाड़ हुई है, और जब वो यहाँ पहुचे, स्वेंबर में, तो उन्हों परशुराम को पहचानने का सबसे आसान तरीका है, यह उनका परसा, उनका एक्स, उनकी कुलहारी आप कह सकते हैं, जो हमेशा उनके साथ रहती है, ऐसा माना जाता है कि भगवान शिफ का वरदान था उन्हें, कि उनके परसे का वार, जिसकिसी पर भी उन परसे से प्रहार क करेंगे, वो कभी खाली नहीं जाएगा, तो प्लॉट यह है, वो आए, उन्होंने देखा धनुष तूटा हुआ है, और यहां से आपकी पोयम स्टार्ट होती है, नात संभू धनु भंज, माप किजेगा, नात संभू धनु भंज निहारा, होई केउ एक दास तुम्हारा, नात संभू धनु यानि की संभू धनु किसे कहते हैं, यहां नंबर वन है, आप नंबर वन देख सकते हैं, भगवान शिव के धनुष को, भंज निहारा यानि की तोड़ने वाला या खंड़त करने वाला, यहां इस केस में तोड़ने वाला है, एक बार फिर से देखते हैं नाच संभुधनु भंच निहारा होई केऊ एक दास तुम्हारा नाच संभुधनु भंच निहारा यानि की शिवधनुष को तोड़ने वाला होई केऊ एक दास तुम्हारा शिवधनुष को तोड़ने वाला आपका कोई दास ही होगा होई यानि कि क्या है इसे आप हिंदी से रिलेट करके समझी आसान है सिर्फ कुछ वर्ड्स जो डिफिकल्ट है उनके मीनिंग्स मैंने स्पेसिफिकली स्पेशली दिये हैं अब आगे देखते है नात संभु धनु भंचनिहारा भगवान शिप के धनुष को तोड़ने वाला ह आपका कोई गेंग्स का मतलब सेवक यउनकी भगवान श्री राम हाद जोड़ कर भगवान परशुराम से कहते हैं कि हे प्रभु भगवान शिप के धनुष को तोड़ने वाला आपका कोई दास ही होगा आगे देखते हैं रिस शब्द जो है मैं रिसाई की नहीं सिर्व रिस की बात कर रहा हूँ रिस की इसका अर्थ होता है क्रोध रिसाई का अर्थ है क्रोध और इस लाइन में ये बिल्कुल फिट भी बैठा है हम देखते हैं कैसे आईएसु कहा किन मोही यानि की अभी भगवान श्री राम हाथ जोडे हुए हैं और आग्या मांगते हैं भगवान परशु राम से वैसे जिनने नहीं पता भगवान परशु राम भगवान विश्नु के छटे अफतार है और भगवान श्री राम भी भगवान विश्नु के अफतार है एनिवेस भगवान श्री राम भगवान पर्षू राम से आज जोड़ कर कहते हैं कि प्रभू मुझे कुछ केहने की आग्या दीजिए क्योंकि भगवान पर्षू राम इतने अच्छे योध्धा है इतने प्रमुक Прहमण हैं उनका सम्मान करते हो वो कुछ कहने से पहले भी आज्या मांगते हैं उनकी यह इतना उत्तम चरित रह भगवान श्री राम का आइशु कहा कही कि न्यमोही की है प्रभू मुझे कुछ कहने की अनुमति दीजिये ये श्री राम कह रहे हैं सुनी रिसाई बोले मुनि कोही यह सुनते ही भगवान परशुराम कोही का अर्थ है क्रोधित होकर के बोले अब वो क्या बोले वो तीसरी लाइन में है सेकेंड लाइन का मतलब सिर्फ इतना ही है कि भगवान परशुराम गुस्से में थे तूटे हो शिवधरनुष को देखकर उन्होंने पहले कहा कि हे प्रभु शिवधरनुष को तोडने वाला आपका कोई दास ही होगा क्या मुझे कुछ बोलने की अनुमती है मैं कुछ यहाँ पर हिंदी से रिलेट की जिए लराई का मतलब लड़ाई रा को अपडास है रिप्लेस कर दीजे अब टेख़ेंगे सेवकु का अर्थ है अकारण अकारण मतलब बिना किसी रीजन की तो अब पहले क्या कह रोटा-था भगवान श्रीराम ने की हे प्रभु शिवधर पर उसको तोड़ने वाला आपका कोई दास ही होगा इसी बात को पकड़कर तीसरी लाइन में भगवान पर्शुराम कहते हैं कि सेवक तो वो होता है या दास तो वो होता है जो सेवक का कारे करें ना कि जो अकारन लड़ाई मोल ले या लड़ाई करें सुनहु राम जेही जाना दूबोगा दूब कि यह फर्स्तैंजा जो है पोएम में आपकी बुक में काफी बड़ा है मैंने फर्स्तैंजा एजी समझ में इसलों से तीन पार तीन तीन लाइन में बाटा है यह पहली की तीन लाइने आगे देखते हैं अब तक हमने क्या देखा कि वो कहते हैं कि सेवक वो है जो सेवा का कारे करें ना कि अकारण या बिना किसी रीजन के दुश्मनी मोल ले अब आगे देखते हैं सुनहु राम जेही सिवधनु तोरा सहस बाहु समसो रिपु मोरा जेही यानिकी जिसने भी सिवधनु यानिकी भगवान शिव का शिवधनुष सहस बाहु या सहस्त्र बाहु एक लाइन में आपको बता देता हूं सहस्त्र बाहु के बारे में सहस्त्र बाहु जो था वो एक शत्रिया था उसे एक और नाम से जाना जाता है और वो है कार्तवीर अर्जुल महाभारत के अर्जुल नहीं कार्तवीर अर्जुल नाम के शत्रिया राजा उन्ही को सहस्त्र बाहु कहा जाता था सहस्त्र बाहु में सहस्त्र का अर्थ होता है बहुत सारे यान कि उन्होंने वर्दान से हम सब के दो ही हाथ है पर बहुत सारे हाथ ले लिए थे उनके बहुत सारे भुजाये थी बहुत सारी हाथ थी बहुत सारे हाथ थे उनके और उनक तो उसी चक्र में भगवान परशुराम ने अपने पिता का प्रतिशोध या बदला लेने के लिए वद्ध कर दिया ऐसे अधर्मी शत्रिय यानकी सहस्त्र बाहु नाम के आपकी इंफॉर्मिशन के बता दो सहस्त्र बाहु का एक और नाम है कार्तिवीर अर्जुन आगे कि सहस्त्र बाहु जो है वो भगवान परशुराम का शत्रु था दुश्मन था क्यूंकि सहस्त्र बाहु जो की शत्रिय राजा था उसने भगवान परशुराम के पिता को यानकी पापा पर हमला कर दिया था उनको मार दिया था तो कहते हैं जिसने भी शिव्धनुस्त तु बिलगाई का अर्थ क्या है बिलगाई बिहाई समाजा यान की अलग हो जाना यहां लिखा है मैंने नमबर थ्री पॉइंट डालके अलग हो जाओ सो बिलगाई बिहाई समाजा नात मारे जहिए सब राजा अब भगवान परशुराम कहते हैं पहले तो उन्होंने कहा इसे पहली ओली लाइन में जिसने भी भगवान शिफ का धनुष तोड़ा है वो ऐसा वैसा शत्रू नहीं सहस्त्र बाहू के जितना ही मेरा शत्रू है और वो जो भी है वही समाज से समाज से क्या वहां बहुत सारे लोग भीड थी बहुत सारे राजा गए थे बहुत सारे दर्शक गए थे जो देखने गए और महरिशी विश्वामित्र भी थे तो बहुत सारे लोग थे तो इस पूरे समाज से वह अलग हो जाए यान की हटकिया बाहर आ जाए नहीं तो सारे राजा जो है यहां पर वो मारे जाएंगे आप हिंदी से रिलेट कर सकते हैं मारे यानि की मारा जहिए मतलब जाएंगे सब राजा यानि की सब राजा मारे जाएंगे सुनी मुनी बचन लखन मुसुकाने बोले परसु धरही अवमाने अब यहाँ पे सुनी यानि की सुन करके मुनी बचन मुनी बचन का क्या आर्थ है मुनी के वचन को सुन करके वचन यानि की जो उन्होंने कहा मुनी कौन है यहाँ पर भगवान परशुराम रिशी विश्वा में भगवान श्री राम का और स्टार्टिंग में उनका थोड़ा से रोल था जैसे कि पहले आपको बताया था नात संभु धनु भंज निहारा हुई के दास तुम्हारा यानि कि भगवान शिफ्ट के धनुष को तोड़ने वाला है प्रभु आपका कोई दास ही होगा तो बाकि पूरी पोयम में सिर्फ लक्षमन जी और भगवान परशुराम जी का संबाद है अब आगे देखते हैं सुनी मुनी बचन लखन मुसुकाने यानि कि भगवान परशुराम के वचनों को सुनकर लखन यानि कि लक्षमन जी जो है मुस्कुराने लगे और कहे कि बोले पर्सु धरही अवमाने ayim sind Hana भागवान पर्शुोराम का पर्षा लुको अनकी पर्षु धरही, पर्षु का रहने बता है उनकी धरही मतलब धारन करने वाला for example मैं एस शर्थ को धारन किया है यानि की मैंने शर्थ को पहना है, मैंने इस पेन को को धारण किया यान कि spend को hold किया हुआ है तो परसु धरही यानि कि परसु को धारण करने वाजा अवमाने का अर्थ होता है अपमान पूरवक यानि कि थोड़ा insulting way में उन्होंने कहा अब हम आगे देखते हैं बहु धनुही तोरी लरिकाई कभू न आसी रिसी किनी गुसाई बहु का अर्थ है बहुत धनुही तोरी लरिकाई देखिए एक बहुत important बात यह है कि बहुत सारे वीडियो में या बहुत सारी जगहों पर आपको इस पोयम के पोयम में जितनी भी lines है for example इस line को consider करते हैं बहु धनुही तोरी लरिकाई कभू न आसी रिसी किनी गुसाई तो अगर आप word by word meaning देखेंगे तो आपको यह बहुत जादा difficult लगेगा आपको क्या करना है पूरी लाइन को पढ़िए और हिंदी के words से यान कि जैसी हिंदी हम घर में बोलते हैं उसके साथ relate कीजे तो आप आसानी से कर जकते हैं relate करने का क्या मतलब कैसे करें यान कि यह जो line है इस line का इतना हिस्सा लेते हैं बहु धनुही तोरी लरिकाई तो इसमें आप एक-एक word का मतलब मत देखें कि बहु का मतलब क्या है धनुही का मतलब धनुश होगा तोरी मतलब क्या है लरिकाई मतलब क्या है नहीं इसे पूरा sentence पढ़िए और जो भी आप Hindi language से interpret कर सकते हैं उसे अलग कर लीजे जैसे लरिकाई मतलब लड़कपन में बहु का मतलब तो बहुत सिंपल है बहुत हिंदी में क्या संस्कृत मे भी जहां पर भी बहु दिखे तो सास बहु नहीं है बहु मतलब बहुत अब आगे देखते हैं बहु धनुही तोरी लरिकाई कभू नासी रिसी किनही गोसाई बहु मतलब बहुत धनुश तोड़े हमने लरिकाई में यानि की लड़कपन में लड़कपन किसे कहते हैं बच पबने बहुत से धनुष तोड़े हैं पर कभू ना मतलब कभी नहीं कभी भी किसी रिषी ने क्रोध नहीं किया गोसाई का मतलब होता है स्वामी Drop पर कुछ-कुछ बुक्स में गोसाई का मतलब रिशी भी दिया होगा गोल्डेन की जो गाइड है क्लास टेंथ हिंदी की उसमें गोसाई का मतलब रिशी दिया है पर एक्चुली में गोसाई का मतलब स्वामी होता है गोसाई जो है वो गाय पालने वाले को या किसी प्रॉपर वी तोही तोरी लिकाई कभू न असी रिषी कि नही गुसाई यानि कि हमने बहुत से धनुष तोड़े पर तब तो किसी रिषी ने इतना गुशा नहीं क्या तो आप तो आप क्यों इतना गुसा कर रहा हैं अब आगे देखते हैं अब भगवान परशुराम क्या उत्तर देते हैं रे निर्प बालक काल बस बोलत तो ही ना संभार अब लक्षमन जी के अपमान पूर्वक भाषा में बात करने के बाद परशुराम जी उसका उत्तर ये कहके देते हैं कि रे निर्प बालक निर्प बाल तो राजा के पुत्र, यारं कि भगवान परशुरा आपर कहते हैं । काल बस, बुलत, तोहीन, संभार का अर्थ काल बस का अरth क्या है? कीव की मृतिष। आइन कि रिलिट कर के देखिए, C sparks मृतिष,C यानि कि काल के बस में, वह हम कहते हैं यह मेरे बस का नहीं है, यह मेरे बस में नहीं है, तो काल बस, यानि कि तु काल के बस में है, यानि कि मृत्यू के बस में, क्यूंकि भगवान परशुराम बहुत बड़े योध्धा है, 21 बार वह इस स्ष्ष्टी को, इस संसार को शत्रि यह थे राजा थे उनससको खत्म कर चुके हैं और पूरी भूमी को ब्रहामडों को दान कर चुकें इतना सामर्थ हैं उनका यह मैं बना के नहीं कहे रहा है सच मने उनकी कहानी है तो वह एक तरह से डरा रहे हैं लक्षमाण जी को कि तुह काल के बस में हो करके यानि की मौत के बस में हो करके क्योंकि अगर ये इसी तरह अपमान पूर्वक बोलते रहे लक्ष्मन जी तो कदाचित भगवान परशुराम को वद करना पड़ेगा उनका तो रेन रिब बालक काल बस बोलत तो ही न संभार की ए हे राजा के पुत्र तु काल के बस में होकर बोल रहा है तु संभाल नहीं रहा बोलते वक्त यानि की बोलत यानि की बोलते वक्त तो ही न संभार यानि की तुम जो बोल रहे हो वो संभाल के नहीं बोल रहे अब आगे देखते हैं धनोही सं त्रिपुरारी धनू विदित सकल संसार धनूही का मतलब होता है कि एक जैसा यह पता है जैसा में इसके समान हूं समान मतलब अब इससे उपर वाली लाइन में लक्षमन जी ने क्या कहा था जो हमने अभी देखी थी सुनी मुनी बचन लखन मुसुकाने बोले परसुधरही अवमाने बहु धनुही तोरी लरिकाई यानि कि हमने लड़कपन में बहुत सी धनुशे तोड़ी थी ये लक्षमन जी कहते है अपमान पूर्वक भगवान परशुराम से अब भगवान परशुराम उसका उत्तर देते हुए पहले तो ये कहते हैं कि भाई तु काल के बस में यानि कि तुम काल के बस में होकर के बोल रहे हो तुम तुम्हें अपनी बोली पर नियंत्रण नहीं है और फिरो क्या कहते है कि तुम इस भगवान शिफ के धनुष को बाकी धनुषों के सम समान यानि कि बाकी धनुषों के जैसा बता रहे हो विदित सकल संसार पता नहीं विदित शब्द का अर्थ होता है पता नहीं अब जहां पर भी दित शब्द आता है हिंदी में उसका मतलब होता है पता है बी का अर्थ होता है ना विदित का मतलब होता है पता नहीं तो वो कहते हैं कि भगवान शिफ के इस धनुष को तुम भगवान शिफ का ये धनुष जिसे पूरा संसार जानता है जिसके बारे में उस धनुष को तुम एक आम धनुष के जैसा बता रहे हो अब आगे देखते हैं ठीक है लखन कहा हसी हमरे जाना सुनहू देव सब्धनुष समाना अब यहां पर लखन यानि की लक्षमन जी वो कहते हैं कि हमने तो अब यह देखी लखन कहा यानकी लक्षमन जी ने कहा हसी हमरे जाना यानकी सुनहु देव सब धनुष समाना की हमने तो सुना था जाना का अर्थ क्या है ज्यान में एक्षिली जाना की दो मीनिंग है अगर आप हिंदी से रिलेट करके देखे तो मैंने जाना यान की किसी चीज को जान लेना ये भी इसका मतलब हो सकता है संस्कृत में जाना का अर्थ होता है ज्यान में वो मतलब भी आप लिख सकते हैं लाइन का मतलब देखिए लखन कहा हसी हमरे जाना सुनुहु देव सब धनुष समाना की लक्षमन जी कहते हैं की अरे वो हस्ते हुए कहते हैं की हमारे ज्यान में तो यानिकी मेरी समझ से तो सभी धनुष एक समान है सुनुहु देव सब धनुष समाना सुनुहु का अर्थ है सुना है कि लक्षमण जी कहते हैं हस्ते हुए कि मेरी ज्यान के हसी का अर्थ है हस्ते हुए क्यों कहते हैं हस्ते हुए लक्षमण जी किस बात पर कहते हैं इससे पहले मैं आपको बताया कि जब भगवान परशुराम कहते हैं कि हे नृप बालक क्या तू नहीं जानता है कि भगवान शिव का धनुष है फिरो क्या कहते हैं हस्ते हुए कि हमने तो सुना है कि सब धनुष एक समान होते हैं का छती लाभू जून धनु तोरे अब यह जो जून शब्द है यहां पे इसे आप जूना हिंदी या मराथी के वर्ड से रिलेट कर सकते हैं जूना का अर्थ होता है पुराना मराथी में जून शब्द का अर्थ यहां पे भी पुराना ही है का छती लाभू च्छती लाबू का अर्थ होता है नुकसान या फाइदा तो लक्षमन जी कहते हैं भगवान लक्षमन जी हसते हुए की हे मुणिवर, की हे रिशी मुणी, हे भगवान परशुराम, मेरे ज्यान में मैंने तो सुना है कि सभी धनुष एक समान होते हैं, तो इस जून यानि की इस पुराने धनुष को तोड़ने में क्या छती क्या लाब क्या नुक्सान क्या फाइदा अब आगे देखते हैं देखा राम नयन के भोरे कि इस धनुष को तो भगवान राम ने केवल देखा ही था नयन शब्द का अर्थ होता है आखे नयन शब्द आपको कहीं पर भी रघुपतिना दोसू मुनि बिनुकाज करियकत रोसू यानि की छुवत तूट यानि की रक्षमन जी कहते हैं कि हे मुनिवर, मुनिवर कौन है भगवान परशुराम की ये धनुष्तो श्री राम के रघुपति यानि की श्री राम रघु जो है वो भगवान राम के कुल का न सदा चली आई प्राण जाए पर वचन ना जाए हना तो रघुकुल वो उनके कुल का नाम है और मैं आपकी जानकारी के लिए बता दू कि रघुकुल जो है वो सूर्यवंशी है पौराणिक भारत में दो वंच के राजा होते थे सूर्यवंशी चंद्रवंशी रघुवंशी जो है वो प्रॉपर सूर्यवंशी है और यह बहुत बड़ा वंच था ऐसा माना जाता है कि भगवान राम के ही पूर्वच थे राजा हरीश चंद्र खैर हम आगे देखते हैं रघुपती यानि की रघुकुल के पती यानि की भगवान राम के रघुवंशी थे रघुपती ना दोसू चुवत तूट रघुपती ना दोसू यानि की हे मुनिवर ये धनुष रघुपती के यानि की श्री राम के छूते ही तूट गया मुनि बिनुकाज करियकत रोसु मुनि बिनुकाज यानि की मुनि यानि की बता है मुनिवर यानि की भगवान परशुराम बिनुकाज यानि की बिना कारण के ही आप क्रोध कर रहे हैं रोसु का अर्थ है क्रोध अब आगे देखते हैं यहां तक समझ में आया लक्षमण जी क सारे धनुष एक समान है हना तो इस जूने यानि कि पुराने धनुष को तोड़ने में क्या नुकसान और क्या फायदा इस धनुष को श्रीराम ने सिर्फ अपने नैनों से देखा ही था चुवत तूट यानि कि यह धनुष तो उनके छूटे ही तूट गया इसमें रघुपती का यानि कि स्री राम का कोई दोश नहीं है वो गिल्टी नहीं है उनका कोई दोश नहीं है या वो इसकी जिम्यदार नहीं है मुनि बिनुकाज करिये कतरोसु की मुनिवर आप बिना कारण के क्रोध कर रहे हैं आगे देखते हैं बोले चिते परसु की ओरा अब चिते शब्द का अर्थ अगर मैं आपको बताऊं नंबर 4 है देखकर आई होब कि आपको यह section दिख रहा हो board का हाँ I guess दिख रहा है मैंने numbers दिये हैं हर ठोड़े difficult letter की उपर और उसकी उपर number लिखकर के meaning लिखा है वो आप note कर लीजे चाहिए तो बोले चिते परसु की ओरा अब भगवान परशु राम अपने परसे को देखकर अपनी कुलहाडी को देखकर के बोलते हैं क्या बोलते हैं रे सट सुने ही सुभाव न मोरा सुननाPS यहां पर मैंने आपको पहले की तीन लाइन में बताया कि रक्षमन जी हस्ते हो यह क्या बोलते हैं उसके जवाब में भगवाण परशु राम अपने फरसे की ओर देखते हैं और कहते हैं कि हे मूर्क क्या तुने मेरे स्वभाव के बारे में नहीं सुना बालकू बोली बधो नहीं तो ही अब यहाँ पे बधो शब्द का जो अर्थ है बधो शब्द का अर्थ होता है वद करना बालकू बोली बधो नहीं तो ही अब भगवान परशुराम कहते हैं कि मैंने अब तक तुझे बालक समझ करके बच्चा समझ करके तेरा वध नहीं किया केवल मुनी जड़ जान ही मोही जान ही शबकार्थ होता है जान कर यानि कि अब भगवान परशुराम अपने फरसे की ओर देखते हैं और कहते हैं कि मैंने अब तक तुझे बालक जान करके बच्चा जान करके तेरा वध नहीं किया था तू क्या मुझे केवल मुनी समझ रहा है मुनी जड़ जान ही मोही यानि कि देखिए जो मुनी है वो काफी सम्मान के है भारतिय सभ्यता में सभी मुनियों का सम्मान होता है इस सभ्यता म तो मुनी जो है उन्हें माना जाता है तब तपस्या करने वाले जो हाथ में शस्त्र नहीं उठा थे मुनी वो है इंडियन कल्चर में जो हाथ में कमंडल उठा है पर इनके हाथ में फर्सा है दूसरे हाथ में कमंडल भी है पर एक हाथ में फर्सा है कुलहाडी है शस्त्र है व कि सबी शत्रियों को खत्म कर दिया रहे जिवन बर्द पुजा पाठ का वृत रखे शन्तान उत्पन ना करे उसे ब्रह्मचारी कहते है बाल भ्रम्मचारी अतिकोही कोही शब्त का अर्थ नंबर 9 में आप देख सकते हैं क्रोधी यानि कि वो अपने बारे में अब बताते हैं खुद भगवान परशुरांप खुद अपने बारे में अब लक्षवन जी को बता रहे हैं अभी भी फरसे की और देख रहे हैं कि बाल यह एक्सार शुद्व इश्व विदित यह लिका गए है, आपको लग रहा रहा है कि विश्व विधित होना चाहिए पर سंस्कृत में उचारण अलग तरीके से किया जाता है क्योंकि पिक ही हिंदी में लिखी गई है, इसे भी की जगह ब लिखा गया है विश्व विधित शत्रियकुल द्रोही विश्व विख्यात यानि कि बहुत फेमस बहुत पॉपुलर यानि कि जिसके बारे में पूरा विश्व पूरा वर्ल्ड जानता हो तो क्या लिखाए कि मैं बाल भ्रहमचारी हूँ और बहुत क्रोधी हूँ और मैं पूरे दुनिया भर में शत्रिय कुल का यानि कि जो भी शत्रिय है उनका द्रोही यानि कि शत्रू उनका दुश्मन होने के नाते मशूर हूँ ये वो खहते हैं भुजबल भूमी भूप बिनु की कि नही विपुल बार मही देवन दिन ही फिर से देखते हैं भुजबल भूमी भूप बिनु की नही विपुल बार मही देवन दिन ही अब जैसा मैंने आपको बताया था कि भगवान पर शुराम के बारे में ऐसा कहा जाता है कहा नहीं जात देखते हैं क्या हुवा था कि भुझबल का अर्थ होता है भुझाओ के बल से भूजाओ हातों के भूजाओ के भल से भूमी भूप बिनू कि नहीं अब वही कह रहे हैं जो मैंने आपको बताया महि देवना और आए अब आगे देखते हैं, सहस बाहु, भुझचहेद निहारा, परसु बिलोकू महीप कुमारा सहस बाहु भुझ छेद निहारा, यानि कि सहस बाहु के बारे में मैंने आपको बताया है, सहस्तर बाहु वो जो राजा था जिसने उनके पिता को मार दिया था, भगवान परशुराम के पिता को, उसके बहुत सारे हाथ थे, बहुत हाथ को क्या कहते है, भुझा, यानि कि उस ठीक है, सहस बाहू के भुजाओ को हातों को मैंने काट दिया, परसु बिलो को महीप कुमारा, अपने फरसे को अभी भी देख रहे हैं, और देखते हैं, ये मेरे फरसे का प्रताप है, महीप मेरे फरसे की महिमा है, अब आगे क्या दिखा है, मातु पितही जनी सोच बस करसी महिस की सोर, कर्भन के अरभग दलन परसु मोर अति घोर, अब यहाँ पे एकदम इजी वर्ड्स को टागेट करो, पहले फर्स लाइन देखो, ठीक है, मातु पितही जनी सोच बस, मातु पितही का मतलब हिंदी से रि और पिता यानि की माता पिता यान की मॉम डाड, माता और पिता, सोच बस करसी महिस की सोर, महिस की सोर लक्षमन जी को कहा गया है, लक्षमन जी के दो नाम है इस कवीता में, एक तो उन्होंने उनको निरिप बालक के नाम से बोला था, मैंने आपको बताया था, पिछले रे नृप։र को राजा के पुत्र लक्षमड जी के तीन नाम है इस कविता में अगर आप देखेंगे तो इस नाम से बुलाया गया कहा गया रे निर्फ बालक यान की रा जाका पुत्र लं की में लक्ष्मण जी को ही कहा गया है एक ल्राइन में आपको बताता हो यह नम उनको क्यों दिया गया है वो इसलिए क्योंकि निरुप बालक नम उनको संक्ट मोचन व्यादिया गयाता है वैसे राजय को महीस भी कहा जाता है किसोर यानि कि उनके ललना उनके किशोर तो उनके पुत्र है राजा दसरत के पुत्र है लक्षमन जी इसलिए महीस किसोर यानकि लक्षमन जी को तीसरा नाम दिया गया है महीस किसोर अब इस अंतिम दो लाइन में भगवान परशुराम क्या कहते है मातू पित सूक्ष combat के सोच कर का तैसंटे मतापिता के बारे महतना मेरा प स्साइए पूराग। इतनी मत careless से में उस से प्राहार नहीं किया उसके सिर्द्व तन Palace से इतनी प्रचंड यांकि इतनी तेसं गर्जना है कि औरत के गर्ब में पल रहा बालक भी मृत्यू को प्राप्त हो जाता है यान कि इतनी प्रचंड है वो ऐसे बताते हैं अब हम आगे देखते हैं चलिए अब आगे समझते हैं बिहसी लखनू बोले मृदुबानी अहो मुनिसू महभट मानी यानि कि अब बिहसी यानि कि हसते हुए लक्षमन जी क्या कहते हैं मृदुबानी यानि कि कोमलवाणी में कहते हैं कि हे मुनिवर मैंने तो आपको महभट माना था महभट मानी यानि कि मानी को आप कुछ देर के माना समझिए महाभट माना महाभट का अर्थ मैंने लिखा है महान योध्धा अब लक्ष्मन जी हस्ते हुए क्या कहते हैं हस्ते हुए ऐसे नहीं कोमलवाडी में यानि कि प्यार से मृदुवाडी में क्या कहते हैं कि हे मुनिवर मैंने तो आपको महाभट महान योध्धा मान था पुनि-पुनि मोहु दिखाव कुठारू यानि कि अब पुनि-पुनि का अर्थ होता है बार-बार कि हे मुनिवर आप बार-बार मुझे अपना कुठारू यान की फर्षा अपनी कुलहाडी दिखा रहे हैं चहत उड़ावन फूकी पहाडू क्या आप फूक मारकर पहाड उराने की चेश्टा कर रहे हैं या कोशिश कर रहे हैं थो यहां क्या लिखा है बीहसी लखनू यानकी हसते होए कोमल वचनू में यानकी परशुराम जी जो है हमने पहले के पैराग्राफ में देखा वो पहले ही बहुत क्रोधित हो चुके हैं परशुराम जी क्रोधित यानकी गुस्से में क्यू है यह हम इस लाइन से समझ सकते हैं इससे पहले वाले पैराग्राफ की क्यों खुद कहते हैं कि मा तू पिता ही जनी सोच बस करसी महिस किस कि अपने माता-पिता कि पारे में बात करो बच्छे तुम्हें नहीं पता मेरा इस पर्सा इतना भयंकर है कि इसके प्रचंड वेग से घर्ब में पल रहा बालक भी मर जाता है तो उनकी इस बात से ही हम समझ सकते हैं कि भगवान परशू राम और गुस्से में ऐसे में और अपना कुठारू यानि कि अपना फर्सा दिखा रहे हैं क्या आप फूक मार कर पहार उड़ाना चाहते हैं अब आगे देखते हैं यहां कुमहडबतिया कुई नाही जे तरजनी देखी मरी जाही अब यह सबसे इंपॉर्टन पॉयंट यह पूरे पोयम के सबसे के सबसे इंपॉर्टन री इस लाइं की और जैसे है यहां मैंने एस्टिया स्टार माक किया और कुमहडबतिया किसे कहते हैं कई जग historie entrepreneurs books में खी on focus में कि कमजोर कोई नहीं कि कुमहडबतिया का एक अर्थ आपको मिलेगा कई reference books में वो ہیں कमजोर कि वीख होना कमजोर होना पर कुमहडबतिया का एक और अर्थ जो मैंने यहां लिखा है star mark करके आपको दिख रहा हो उसका होता है कदू का फल यानि कि कदू का फल कदू होगा चाहिए यानि कि कद्दू का जो नहीं होता है बहुत बड़ी वरिक्ष अच्छे कासे plantations होता है तो जो pumpkin का जो plant होता है उसमें भी फूल निकलते हैं फूल निकलते हैं तो ऐसा माना जाता है कि सच में प्रॉद मुलायम क्या कह सकते हैं उसको कफी मुलायम होता है और कफी कमजोर होता है और अगर आप उसे छोएंगे भी तरजनी किसे कहता है यानि कि अपने हाथ की सबसे चोटी वाली वाली Alley को तरजनी उंगली कहते हैं यानि कि कद्दू का फूल अगर आप कहीं गाउं अगेरा में जाए तो आप उसे अपनी तर्जनी उंगली से चुएंगे भी तो मुर्जा जाएगा मुर्जा नी जाएगा पर उसकी पंखुडिया बंध हो जाएगी और शिकुड जाएगा अपने आप में तो इतना नाजुक है कि तर्जनी उंगली वैसे तर्जनी उंगली के बारे में यह है कि इसी उंगली पर कृष्ण भगवान ने पुरा पर्वत उठाया था एनिवेश तर्जनी यहां कि सबसे छोटी उंगली से भी आप उसे चुझ देंगे तो मुर्जा सा जाएगा तो अब वो औ और गुस्सा दिलाते हुए भगवान परशुराम को लक्षमण जी कहते हैं, यहां कद्दू का फूल कोई नहीं है, यहां इतना कोई कमजोर नहीं है, जो तरजनी उंगली देखकर ही मर जाएगा, अब देखते हैं, देखी कुठारू सरासन बाना, मैं कुछ हुआ कहा सहित अ सरासन, सरासन का अर्थ है धनुष, यहां कि मैंने आपको बता है, भगवान परशुराम जो है, अगर मैं आपको उनके बारे में एक पिक्चर दिखाऊं, तो आप ध्यान से देखेंगे कि इसमें उनके पास कुलहाडी तो है, फोर शोर, पर भगवान परशुराम के हाथ मे धनुष भी होता है, यह मत भूलिए, यह वही भगवान परशुराम है, जिन्होंने महा भारत के महा महीम भीश में महागुरु द्रोण और अंग राज करन जैसे युद्धाओं को शिक्षन दिया है, और इस सब महान धनुष धारी है, तो भगवान परशुराम के हाथ में फरसा भी रहता है, कुलहाडी भी रहती है, कुलहाडी ऐसा माना जाता है कि उनके हाथ से चिपकी हुई है, और उनके हाथ में धनुष भी रहता है, तो अब वो क्या रहता है, लक्षमन जी देखी कुठारु सरासन बाना, यानकि मैंने आपका कुठारु यानकि कुलहाडी सरासन यानि कि मैंने आ लिखा है धनुष मैंने आपकी कुलहाडी आपका फरसा और धनुष देखकर तो ये आपको महान योध्धा माना था मैं कुछ हूँ कहा सहिध अभा ना मतलब कि मैं ने जो कुछ भी कहा अभाविमान से यन की गर्व से कहा exactly अब इसे ध्यान से समझे अब तक क्या हुआ भगवान पर्शूराम पहली गुस्वे में आ चुक आप बार बार कुलहाडी दिखा रहे हैं कि आप फूक मार के पहाड उड़ाना चाहते हैं यहां पर कोई कद्दू का फूल या कुम्भड बतिया नहीं है कि आप तरजनी उगली दिखा देंगे और उसी कुड जाएगा यानकि मैं भी वीर योद्धा हूं और अब वो कहते हैं कि मैंने तो आपकी कुलहाडी और आपके धनुष को देखकर आपको वीर योद्धा माना था और आपकी इस कुलहाडी और धनुष को देखकर के मैंने जो कुछ भी आपके बारे में कहा गर्व से कहा था लेकिन अब मुझे लग रहा है कि मैं गलत हूं, कैसे वो आगे के लाइन में समझाते हैं भ्रिगु सूत समूझी जनेव बिलो की जो कुछु कहू सहुरि सो रोकी ब्रिगु सूत, ब्रिगु का अर्थ मैं आपको बता देता हूं, ब्रिगु शब्त का अर्थ भूमी नहीं होता है, ब्रिगु जो है वो एक वंच का नाम है, जैसे थोड़ी दर पहले मैंने आपको रघु वंच के बारे में बताया था, जो कि सूरे वंच के अंदर आता है, वो भगवान परशुराम के great grandfather या grandfather आप खह सकते हैं, great grandfather थे या grandfather हो तो मुझे exactly पता नहीं, पर वो भ्रिगु वंच के वंचज है, भगवान परशुराम जैसे श्री राम रघु वंच के वंचज है, अब आगे देखते हैं, तो जहां पर भी भ्रिगु शब्त का अर्थ हो, आप समझ जैए कि भगवान परशुराम के बारे में बात की जारी, आप देखते हैं, ब्रिगु सुच समझू, जनेव बिलोकी, जो कुछ कहू किनहर इसे रोकी, यानि कि हे भगवान परशुराम, बिलोकी का अर्थ होता है, देखकर, आपके जनेव को देखकर, मैंने अब अब तक अपना क्रोध रोक कर रखा है, रिस्क का अर्थ होता है, क्रोध रोकी का मतलब हिंदी से कनेक्ट किजे, रोक कर, यान कि लक्ष्मन जी क्या कहते हैं, कि यहां पर कोई कद्दू का फूल नहीं है, जो आपकी तरजनी उंगली दिखाने से मुर्जा जाएगा, आप का धनुष देखकर आपके बारे में जो कुछ भी कहा था, गर्व से कहा था, लेकिन मैं गलत हूँ, क्यूंकि अब तक मैंने आपका जनेऊ देखकर, हे भ्रिगुवंशी, मैंने अब तक आपका जनेऊ देखकर सिर्फ अपने गुस्य को रोक करके रखा हुआ है, आप समझ सुरियान की भ्रामण, हरी जन यानि की पूजा पाठ करने वाले लोग, गांधी जी ने हरी जन नाम जो है, वो उनको दिया था, जो शडियूल का, शडियूल ट्राइप्स, दलिज जो थे, पर ये हुआ था, हिस्ट्री में, आफ्टर 19th सेंचरी, पर ये हम बात कर रहे हैं कब की द्वापर युग की बात कर रहे हैं, हम रामायन, त्रेता युग में हुई थी, महाभारत द्वापर युग में हुई थी, एनिवेस, तो हरी जन का मतलब आपको गांधी जी की डेफिनेशन से नहीं, हरी जन का अर्थ होता है, पूजा पाठ करने वाले लोग, तो ल क्यूंकि हमारे कुल में कहा गया सुर मही सुर हरी जन अरुगाय यांकि रघु वंच की जो परंपरा है उसमें भ्रामध हरी जन यांकि पुजा पाठ करने वाले देवता और गाय इन चालों पर शस्त्र नहीं उठाए जाते प्रहार नहीं किया जाता सुराई का अर्थ मैंने सुर हरी जन अरुगाय यांकि देवता भ्रामड हरीजन और गाए अगर हम इनका वदधते है तो यह कि पाप लगता है और अगर इंसे लड़ाई में हार जाते है तो अप्मान होता है हमारी बेज़ती हो जाती है मारत तहु पाव परीर तुम्हारे मारत हु यानि ACTUALLY griev नेया था ये पर मैंने पाव लिखा है तक आपको समझ मैं कि हम पैर की बात कर तो अब वो कहते हैं कि सुर महिसुर हरिजन गाय इन चारों का अगर हम वद कर देते हैं तो पाप लगता है इनसे लड़ाई में हार जाते हैं तो हमारी बेज़ती होती है हमारी अपकीरती हो जाती है हमारे यश जो है वो नस्थ हो जाता है और इसलिए अगर आप मुझे मारे तब भी मैं आपके पाओं ही पढ़ूंगा यानि की पढ़ना पढ़ूंगा यह कौन कह रहा है लक्षमन जी भगवान परशुराम से अब आगे देखते हैं कोटी कुलिस सम वचनु तुम्हारा व्यर्थ धरू धनु बान कुठारा खैर इसका मतलब यह सा है कोटी कुलिस यानि की कुलिस का अर्थ होता है कठोर अब लक्षमन जी कह रहे हैं कि आपके तो वचन ही इतने कठोर है आपने तो व्यर्थ में आचली व्यर्थ लिखा है ले दखोर है आपके वचन कि आपको शस्तर की आवशक्ता ही नहीं है आप अपने वचनों से ही चोट पहुंचाते हैं तो यह उनका मजाक उडा रहे हैं अब आगे देखते जो बिलो की अनुचित कहिऊ जो बिलो की अनुचित कहिऊ चमहू महा मुनी धीर सुनी सरोष भिगू बन समनी बोले गिरा गंभीर यानि कि जो बिलो की यानि कि ये देख करके जो भी लक्षमण जी कह रहे थे वो सुन करके और उन्हें देख करके जो भी अनुचित कह रहे थे मतलब एक्चली लक्षमन जी को वैसे बात नहीं करनी चाहिए थी तो जो कुछ भी लक्षमन जी ने कहा उन्हें सुन करके देख करके भगवान परशुराम ने उन्हें शमा करने के बारे में नहीं सोचा वो गंभीर विचार करने लगे उस बात पर इन दो लाइन का एकी मतलब है जो भी लोकी का मतलब होता है देख कर अनुचित कहे हूँ यानकि जो भी अनुचित कहा छमहू यानकि शमा कर दो महामुनी धीर कि धीरज रखने वाले महामुनी यान कि भगवान परशुराम सुनी सरोष भ्रिगु बंसमनी बोले गिरा गंबीर अब लक्षमण जी कहते हैं कि हे प्रभू मैंने जो भी अनुचित कहा हो उसे सुन करके आप मुझे माफ कर दीजाब आप खुद सोचिए कि कितना व्यंगात कि इस से पहले वाले पारग्राफ में वह खुद भगवान परशुराम को चिड़ाते हैं कौन भगवान श्री लक्षमण जी भगवान लक्षमण जी वह बार-बार कहते हैं कि आपने व्यर्थ में यह रखा है व्यंगात्मक यानि कि हास से शैली में वह मजाग उडाते हैं भगवान परशुराम का और राश में माफी भी मांगते हैं कि है मुनिवर अगर मैंने कुछ अनुचित कह दिया हो तो मुझे माफ कर दीजिएगा अब यह सुनकर भ्रिगुवंच के जो है भ्रिगुवंची यानि कि भ्रिगुवंच के भगवान परशुराम है वह सोचते और सोच कर वो क्या बोलते हैं अब देखते हैं कौसिक सुनहु मंद यहु बालक कुटिल काल बस निजकुल घालक कौसिक किसे कहते हैं कौसिक जो है यह कहा गया है विश्वा मित्र जी को मैंने आपको वीडियो के स्टार्टिंग में ही बताया था इससे पहले वाले पार्ट म कि विश्वा मित्र जो है विश्वा मित्र जी जो है वही है जो भगवान राम और लक्षमन जी को सीता जी के या माता जानकी के स्वेंवर में लेके आये थे तो राम जी लक्षमन जी भगवान परशु राम और विश्वा मित्र जी भी है पर उन्होंने कुछ कहा नहीं है विश्वामित्र जी का ही नाम कौसिक है जैसे लक्षमण जी के तीन नाम है लखन निरिब बालक और और क्या नाम था उनका और एक नाम था हां महिस कि सोर ये तीन नाम है लक्षमाण जी के उसी तरह इनका भी एक नाम है विश्वामित्र जी का कौसिक। पोएम में एकी नाम यूस किया गया है विश्वामित्र जी के लिए कौसिक। अब क्रोध में वो लक्षमन जी से नहीं भगवान प्रशुराम विश्वामित्र जी से कहते हैं क्योंकि वो भी एक महामुनी है कि हे विश्वामित्र जी सुनो ये बालक मंद है मंद बुद्धी है पिवकूफ है ये हुबालक कुटिल काल बस निजकुल घालक की ये काल के बस में यानकी मृत्यू के वश में होकर के कुटिल वचन कुछ भी बोल रहा है और ये अपने कुल का विनाश कर देगा कुल घालक खालकू यानकी कुल का विनाश कर देगा भानू बस रोकस कलंकू निपट निरंकसु अभुदु असंकू अब यहाँ पर भगवान परशुराम कहते हैं कि इस बालक की स्थिती वैसी ही है जैसे सूर्य वंशी होने पर भी चंद्रमा में कलंक है यानि कि अब अगर मैं इस बालक का वद कर दू तो मुझे कोई दोश मत देना मतलब इसने मुझे पहले ही बहुत गुसा दिला दिया है तो यह इन लाइन्स का मतलब है यहाँ पर मैंने मीनिंग भी मंगल फॉन्ट से टाइप करके लिखाया आप देख सकते हैं कि इसकी स्थिती उसी तरह है जैसे सूरे वंची होने पर भी चंद्रमा में कलंक है इसका मतलब क्या है देखिए रगुवंच सूरे वंच से निकला है सूरे वंच जो है उसमें कलंक नहीं है कलंक सिर्फ चांद में है चंद्रमा में है कलंक कार्थ क्या है चांद में भी कुछ दाग होते हैं, मेरे चहरे पे भी कुछ दिख रहे होंगे, चांद में भी कुछ दाग होते हैं, सूरे जो है उसमें कोई दाग नहीं है, सूरे जो है वो इतना तीजस्वी है कि दोपहर की सूरे को आप देखी नहीं सकते, तो वो कह रहे हैं कि ये बालक स स्वूरे में दाग नहीं होने चाहिए अब आगे देखते हैं कि Yeah कर अगर इस बालत का वद अभी मैंने कर दिया को रिमो ही नाही कोरी का अर्थ है दोश मुही का मतलब है निरा अब भखวान परशूराम कहते हैं कि अब अगर मैंने इसका वद्ध कर दिया तो मेरा दोश नहीं है इसमें तुम हुँ हट कहू जो चाहू उबारा कही प्रतापू बलू रोश हमारा अब भगवान परशुराम कहते हैं तुम ही हट कहू यानकि विश्वा मित्र को कहते हैं कौसे कि अब तुम ही इसे बताओ तुम ही इसे इस काल के बस से उबारो और इसे बताओ मेरे प्रताप के बारे में मेरे बल के बारे में और मेरे क्रोध के बारे में रोशु शब्द जहां कहीं भी आपको दिखे उसका आर्थ पहले वाली स्लाइड में भी बता आया था यहां पर भी बता देता हूं रोशु शब्द का आर्थ होता है क्रोध ठीक है तो अब इस पूरे पैराग्राफ में भगवान परसुराम क्या कहते हैं कि विश्वा मित्र को कहते हैं लक्षवन जी की तरफ देखते भी नहीं है विश्वा मित्र की तरफ कहते हैं कि हे कौसिक यह जो बालक है यह काल के बस में होकर के कहीं आज अपने पूरे कुल का ना करवा दे यानि कि भगवान परशुराम कर देंगे वह भानु बस रोकस कलंकू निपट निरकंशु अभधु असंकू की यह जो है यह काल के बस में होकर बोल रहा है इसकी स्थिती ऐसी है जैसे सूर्य वंशी होते हुए भी चंद्र की तरह दाग है इसमें यानि कि यह ग देखते हैं कि अब तुम ही इसे मेरे प्रताप बल और क्रोध के बारे में बताओ विश्वा मित्र से कहते हैं आप देखते हैं लखन कयो मुनी सुझू सु तुम्हारा तुम ही अच्छत कव बरने पारा अब लक्षमन जी हसते हुए कहते हैं कि हे मुनिवर उनसे आप सुझू सुझू तुम्हारा तुम्ही अच्छत को बरने पारा की से पहले और में क्या है कि वह कहते हैं कि भगवान पर्शूराम विश्वा मित्र जी कॉसिक जी कहते हैं कि मेरे बल प्रताब के बारे में बताओ तुरंद लक्षमन की इंटरपट करते हैं आप्सटी बात तुम्ही आपनी करनी यानि कि अपने मुहू का अर्थ है अपने ही मुह से आपनी करनी यानि कि अपनी ही करनी यानि कि जो कुछ भी आपने आज तक किया है आप अपनी ही करनी अपने मुह से इतने अच्छे से बता रहे हैं अनेक भाती यानि कि कई बार बता रहे हैं अपनी क करनी कि आपको विश्वामित्र जी की जरुवत ही नहीं है आपके बारे में बताने के लिए नहीं संतोशु तो पुनी कुछ कहूँ जिनीरिस रोकी दुसु दुख सहूँ अब वो क्या कहते है सुनिए नहीं संतोशु नहीं संतोशु का अर्थ है नहीं संतोश यानि कि साटि स्षवाय आप नहीं है तो आप फिर अपनी बढ़ाई कर लीजिए आप वैर्थ ही अपनी बढ़ाई करके अप दुखमत सहिए जनेरिस रोखी दुख सहूव कि होता है эффique श package मानो जुसे अपनी बढ़ाईं करने सब्सक्राइब, निर्व नेफु एक पते हैं और यहरूहे है, निस्वाति मौना था दीजी सब्सक्षोड भूण या को थैस्ट आपको यह्या है, लोग को शक्त करा बीड़ती हैіз तुम्हू धीर अच्छोबा गारी देत ना पावू सोभा अब यहां पर क्या कहते हैं लक्षमण जी बीर ब्रती बीर ब्रती का अर्थ मैंने इस पारग्राफ में भी वेक्षन मेंशन किया है यानि कि वीरो यानि कि वीरो के बार में बात की जा रही है भगवान परशुराम खुदी एक अच्छे वीर है वीरो यानि कि शूरवीर योद्धा तुम्हा धीर अच्छोबा धीर शब्त का अर्थ होता है धैरे रखना या धीरज रखना या और थोड़ा इंग्लिश टर्म्स में बात करूँ तो patience रखना उसी को हम धीरज रखना या धैरे रखना कहते है तो बीर ब्रती तुम्हू धीर अच्छोबा गारी देतना पावू सोभा गारी का अर्थ गाली नहीं है गारी का अर्थ है मतलब अपशब्द examination paper में अगर ये paragraph आये और इसका meaning लिखने के लिए कहा जाए तो आप गारी का अर्थ गाली नहीं लिखेंगे वो अजीब होगा अपशब्द लिखेंगे actually इसका अर्थ यही है गाली जो शब्द है वो आज के modern terminologies में यूज़ की जाती अभी देखते हैं कि वीर को धीर जो है वो शोभा देता है यानि सॉरी तुम्हों धीर अच्छोबा यानि कि वीर को अधैर है यानि कि कोई भी वीर योधा impatient हो तो व कही ना जान वही आपू सूर समर करनी करही कही ना जान वही आपू जो वीर होते हैं वे व्यर्थ में अपनी बढ़ाई नहीं करते हैं बलकि अपनी करनी से अपनी वीरता को सिद्ध करते हैं ये वो कहना चाते हैं लक्ष्मन जी इस पूरी लाइन में आगे क्या कहते हैं व भी सूर समर सूर समर का अर्थ है जो भी वीर योद्धा होते हैं वो अपनी करनी कहीं नहीं कहीं नहीं जो भी वीर योद्धा है वो अपनी करनी कहते नहीं है जनाते नहीं है लोगों को आपकी तरह विद्यमान रण पाई रिपुकायर कता ही प्रतापू यानि कि सूर्समीर जो भी वीर योधा है वो अपनी करणी कहिना यानि कि कहते नहीं है छोगों से आपकी तरह भलकि वो जो है युद्ध में अपने शत्रू के सामने जाते हैं और युद्ध करते हैं पर जो कायर होते हैं वो रन, रन का अर्थ है रन, रन का मतलब रन भूमी जहां पर लड़ाई होती है वो क्या कहतना है लक्षमन जी लास्ट के दो लाइन में जो वीर होते हैं वो अपनी कतनी मतलब अपना गुडगान नहीं करते हैं वो अपनी करनी में विश्वास रखते है और जो कायर होते हैं वो रंड में जाकर के रंड भूमी में जाकर के शत्रु के सामने अपना गुडगान करते हैं मतलब यह अब भगवान परशुराम को डिरेक्टली टागेट करके बोल रहे हैं वह कता ही प्रतापू यानिकि अपने प्रताप के बारे में यह अपना गुड अब तक हमने situation को समझा कि situation कहां तक पहुच गई है भगवान लक्षमन के लगातार कटु वचन बोलने के मकारण या कड़वे वचन बोलने की वज़े से भगवान पर शुराम का आपा धिरे-धिरे बढ़ रहा है और कहीं न कहीं बाकी लोगों को भी ये लग रहा है कि ये सई नहीं है अब इसी बीच में लास्ट पैराग्राफ में हमने देखा था कि विश्वा मित्र जी को भी यहां पर ले आए भगवान पर शुराम और सीधा उनसे भी बात करने की कोशिश की कौसिक जो नाम है वो भग आगे वाले पैराग्राफ में पढ़ेंगे फिल्हाल के लिए याद रखिए कौसिक नाम कहां गया हां कौसिक नाम जो है भगवान विश्वा मित्र का है अब आगे देखते हैं विश्वा मित्र जी कौन जो राम लक्ष्मन जी को लेके आया था यह पैराग्राफ देखते ह तुम्हातो काल्यू हाक जनु लावा बार-बार मोही लगी बुलाबा बार अब इसका देखते हैं कि थे तुम्हातो यानि की द सब्सक्रारी है तो काल्यू हाक दम्डिक अर्थं काल यानके मृत्यू एक तरह से के-टे ना की काल सवार है यह जिसका काल आगया उसका मरना निश्चित है तो काल Basically मरित्यू काल कार चैटा नाम है तुम्हा तो काल हांक यानि कि तुम तो काल को आप कर अब जैसे हम गाइब वहां को आपके ना गाओ में 00 gum ैं शुराम जी से कि आप तो काल को हाग कर मेरे पास लेकर करके आरे हैं बार भार मोही लगी बुलावा इस पूरे sentence को बहुत सारे बच्चे जो गल्ती करते हैं कि वो तोड़ तोड़ करके देखते हैं अगर आप sentence को तोड़ करके देखेंगे और literal translation करेंगे तो आप कभी इसे decode नहीं कर पाएंगे अगर मैं अपने पूरे experience से या अनुभव से या तजुर्वे से आपको कोई चीज बता सकता हूँ तो किसी भी sentence का literal translation मत करना कभी भी आपको लग रहा होगा कि मैं क्या बकवास बात कर रहा हूँ लेकिन इस सच में काफी related है for example यहाँ पर जैसे देखिए अगर literal translation करेंगे तुम्हें तो कालू हाक जनुलावा तो क्या हैगा तुम तो काल को हाक कर जानकर मेरे पास ला रहे हो जनुलावा का मतलब क्या होता है जानकर लाना यानकि लक्षमन जी भगवान परशुराम से कह रहे है जो कि भगवान विश्णु के छटे अफतार है लक्षमन जी भगवान परशुराम से कह रहे है कि तुम तो काल को हाक कर मेरे पास ला रहे हो मतलब हमारे पास ला रहे हो अब यहाँ पे बार बार मोही लगी बुलावा अगर आप इसे धान से देखोगे कि हाक जनुलावा और बार बार मोही ये जो एक दो तीन चार ये जो पाथ से छे शब्द है इनका मीनिंग एक ही है बस अलग-अलग वे में प्रेजन्ट किया गया है तो ये मत देखना कि भगवान परशुराम से कह रहे हैं हसते होएं व्यंगातमक शैली में कि आप तो काल को मेरे सामने या मेरे पास हाक करी लेकर आ जाएंगे बार बार काल को मेरे पास जो बुला रहे हैं अब लगी बुलावा का मतलब बुलाना अब आगे देखते हैं सुनत लखन कठोरा पर के बाद और पहले वाले पारग्राफ में हमने समझा कि पहले ही भगवान परशुराम का जो धैर है या जो उनका पेशन्स है वह सौट ऑफ कम होते जा रहा है क्योंकि लक्षमन जी कब से कह रहे हैं तो इस लाइन में क्या है जब जैसे लक्षमन जी ने ये बात कही कौन सी ब बारा कि लक्षमन जी के कठोर वचन सुनकर भगवान परशुराम को जो फर्सा था जो कुलहाडी थी उसे उन्होंने सीधा कर लिया उठा लिया कैसे मैं आपको समझाता हूं देखिए उनका फर्सा है अगर इसका ये सट यानि की प्लेन या फिर स्ट्रेट वाला हिस्सा श धनुष को ऐसे कर दिया गया ये धनुष की दोरी है धनुष को ऐसे कर दिया गया तो आपने धनुष उठाया ऐसा कप करते हैं जब युद्ध होने वाला है तो उसी तरह भगवान परशुराम माननों अब युद्ध कर ही देंगे लक्षमन जी से क्योंकि उन्होंने उनका इतना अपमान कर दिया उन्हों अपने फरसे को सीधा करके उठा दिया अब देखते है आगे क्या हुआ यह लाइन का मीनिंग में फिर से बता दू सुरत में भचण कठोरा कठोरा का अर्थ है कडवे वचन European सब्सक्राइब करें लक्षमन जी के उन्होंने पर्सु सुधारे घरेव कर धोरा अपने फर्से को सीधा कर दिया घोरा यानिकी उनका घोर घोर शब्द का मतलब क्या होता है इन्टेंस उनका घोर है वह कोई मामुलिक कुलहारी नहीं है वह भगवान शिफ के द्वारा दी गई कुलहारी है उन्हें सिधा कर दिया उनका घोर यानकी घोर पर्सा उनकी कुलहारी आगे देखते हैं अब जनी देव दोसु मोही लोगू कटुबादी बालकू बधजोगू अब क्या है कि अब जनी देव दोसु मोही लोगू अब भगवान परशुराम ने क्या किया अपना परसा सीधा कर लिया गुस्से में अब जैसे मानो युद करने वाले लक्षमन जी से और क्या कहा उन् कि अब जनी यानि कि यहाँ उपस्थित सभी जन की जो कोई भी यहाँ पर है अब मुझे दोश मत देना क्योंकि अब ये बालग मृत्यू के योग्य है या वद करने के योग्य है अब मैं इसको मार दू ये मरने के योग्य है लायक है ऐसा वो कह रहे हैं इस लाइन में कटू वेवचन बोलने वाला बद जूगू का अर्थ क्या है वद के योग के मरने के योग के आगे देखते हैं बाल बिलो की बहुत मैं बाचा अब यहू मर निहार भासाचा की अब परशुराम जी कहते हैं की इसे बालक समझ करके बाल बिलो की नमब थ्री बिलो की का अर्थ होता ह समझ करके बालक जान करके समझ करके बहुत मैं बाचा मैंने इसे बहुत बचाया ये कबसे मेरा आप मान कर रहा है मैंने इसे बहुत बचाया अब ये हूँ मर निहार भा साचा अब ये मर निहार का रता है मरने योग्ये साचा मतलब सच मुझ की अब ये बालक सच मुझ मरने Vallahi क्या मिनिंग में निहार भासाचा यानि की बालक समझ करके मैंने इसे बहुत बचाया, अब यह बालक सच में मरने की योग्य है या मरने की लायक है, कौसिक कहा ज्छमी अपौराधु बाल दोश गुनगने नसाधु कौसिक का, मैंने आपको पहले बताया था विश्वा मित्र जी कही नाम कौसिक है अब यहां पर विश्वा मित्र जी से कोई कुछ नहीं कह रहा है विश्वा मित्र जी खुद कुछ कह रहे हैं तो अब इस बीच में कौसिक यानकी विश्वा मित्र जी एक इंपॉर्टन बात मैं आपको बता दू कि विश्वा मित्र जी और भगवान परशुराम मैं नहीं जानता आपके हिंदी टीचर ने आपको बताया कि नहीं पर यह दोनों भाई है विश्वा मित्र जी और परशु खड़ा है जो एक भ्राम्मण है और वही राम और लक्षमन जी को लेकर आए है माता जानकी के या माता सीता के दोनों एक है माता सीता के स्वैमिवर में आगे देखते हैं कौसिक कहा चमिय अपराधु अब विश्वा मित्र जी आगे आते हैं सामने अब तक पर्शुराम जी अब तक लक्षमन जी और पर्शुराम जी में बात हो रही है समझ लीजे मैं विश्वा मित्र जी हूँ अब मैं आगे आ जाता हूं और मैं क्या कहता हूं कि इस अपराधी को छमिय का आरते शमा कर दो नंबर सिक्स मैंने लिखा है शमा कर दो बाल दोशु गुन गनही न सा गनही का मतलब क्या होता है गनही शप्त का अर्थ होता है गिनना मैं लिख देता हूं गनही शप्त का अर्थ होता है छोटी की मातरा आएगी याद रखिएगा गिनना डिजिटल बोड है थोड़ी में राइटिंग खराब है लेकिन इसका अर्थ होता है गिनना तो अब इस किसी बालक को शमा कर दीजिए इसके अपराध को शमा कर दीजिए कोई भी साधू बाल दोश गुन गनहीना साधू की जो साधू है जो संत महात्मा प्रामड है वो कभी भी किसी बालक के दोश उनकी गलतियां या उनके गुणों पर ध्यान नहीं देता है इतना क्योंकि बाल है वो बालक है अब आगे देखते हैं खर कुठार मैं अकुरन कोही आगे अपराधी गुरुद्रोही खर कुठार मैं अकुरन कोही का मतलब है अकारंड कोही का मैंने आपको पहले वाले सलाइडस में भी बताया था पहले भी कोही शब्द का use हो चुका है तूलसी दासुषी के दोरा उनieso देखते हैं को собствен के स्यूठ का अर्थ खौताई कोही आगे अपराधी गुरु द्रोही यानि कि मैंने वेल्थ में मैं अकारंड ही कोही नहीं कर रहा यानि कि मैं अकारंड ही क्रोध नहीं कर रहा मैंने अकारंड ही या बिना किसी कारंड के अपने कुठार को सीधा नहीं कर लिया निकुलाडी को उठा नहीं लिया है आगे जो अपराधी है वो मेरे गुरु का द्रोही है गुरु द्रोही हम किसे कहते है गुरु का जो अपमान करे वो गुरु द्रोही है तो भगवान परशुराम जी के गुरु जो है वो देवों के देव महादेव हैं ठीक है और देवों दिव नहीं कि शिव जी जनने तोड़ा है अब जब पता चल गया है कि राम जी नहीं तोड़ा है और लक्षमन जी उन से जबांव लडा रहे है क्योंकि उनके जो गुरु है शिव जी जिनोंने उन्हें वो कुलहाडी दिये जिसका वार कभी खाली नहीं जाता उनका अपमान है ये एक तरह से कि एक तो उनका धनुष तोड़ा गया और उपर से उनके साथ यान की भगवान परशुराम के साथ दुर्व्यवहार हो रहा है तो गुरु द्रोही गुरु द्रोही यानि की आप कंफ्यूज ना हो ये भगवान परशुराम जी के गुरु है शिव जी खर कुठार में अकरुन कोही आगे अपराधी गुरु द्रोही की मैंने व्यर्थ में ही अपना फरसा सीधा नहीं किया है मैं अकारन कोही या क्रोध या गुसा नहीं कर रहा हूं आगे जो यह जो अपराधी खड़ा है लक्षमन जी की और वह पॉइंट करके बोलते हैं यह मेरे गुरू का शत्रू है गुरू का द्रोही है उत्तर देत छोड़ो बिनुमारे केवल कौसिक सील तुम्हारे अब क्या कहते है परशुराम जी उत् अंतोश आपकी विनम्रता जो विश्वामित्र जी है हालकि एक एक सट व EVERY फिर वह चन्म से लेकिन वाले लक्षन Jane की अंदर इतने महान योधा उसी तरह विश्वामित्र जी जनसे शत्रिय शहें हैरे लेकिन भवाले वाले गुरहा है उसमें खुआफ्वाह ब्रके विश्वामित्र जी परशुराम जी के कौसिक जी के भाई है तो उनके शील और जिस विनम्रता से जितने प्यार से बात कर रहे हैं सिचुएशन को संभालने की कुशिश कर रहे हैं वह देखकर ही परशुराम जी कह रहे हैं कि बिना उत्तर दिये या मैं बिना मारे इस बालक को छोड़ रहा हूं सिर्फ आपके कारण ठीक है एक्जाम में सबसे इंपॉर्टन बात है कि अगर आपको एक लंबी चोड़ी अगर दो लाइन है एक साथ लेकिन आपको उसका मीनिंग एक ही लाइन आ रहा है आपके दिमाग में जब आप सेंटेंस फ्रेम कर रहे हो तो आप वह एक ही लाइन लिखिए वह ड़ी सही होगा अब एक्जाम में आंसर किस तरह से लिखना है वह भी इंपॉर्टन है लेकिन जो चेकर है मैंने भी पेपर्स चेक किया है वह यह नहीं देखता कभी कि बच्चे ने कितना बड़ा अंसर लिखा है अगर आपने दो लाइन का मीनिंग एक ही लाइन में लिखा है और वह तो पॉइंट है तो आपको मार्क सरूर मिलेंगे तो यह इतनी बड़ी लाइन है उत्तर देते छोड़ो बिनो मारे केवल कौसिक सीव तुम्हारे इसका मतलब सिर्फ इतना ही है कि बिना उत्तर दिये बिना मारे मैं इस बालक को छोड़ रहा हूं केवल विश्वा मितर जी आपके विनम्रता के कारण आगे देखते हैं नात यही काटी कुथार कठोरे गु यही का मतलब यही काटी कुथार कठोरे कि मैं अपने फर्से से अपने कुथार से इस बालक को यही काट देता और इसको काटने के बाद अपने गुरुरिंद करके मुक्त हो जाता अब आप सोचेंगे गुरू रिंड कहां से देखिए इससे पहले की पहली की लाइन में विश्वा मित्र जी लक्षमाट जी को अपने गुरू का द्रोही अपना गुरू द्रोही मानते हैं क्यूंकि शिव धनुष जो है वो उनके बड़े भाई ने लक्षमाट जी के बड़ मेरे लएं तो एक तरह से यह मेरी जिम्मेदारी है कि मैं उस अपमान करने वाले को रोकू और अगर ऐसा नहीं करता तो एक तरह से यह मेरे गुरू का रे. रिंड आ जाता है तो जो और और होता एक से शिव così को एक और तहरीके से देखिए कि हर गुरू को अपने शिष्ठ सब्छे के ऊपर क्या सकते हैं इस शुष्य का करतव्य की जैसे गुरु दक्ष्णा दी जाती ज grilled जुएsters्ट तो तो सब seis नेADE खुका देंगे गुरु द्रोही को मार करके गुरु का रिंड़ आप कई तरीकों से शास्रों के अनुसार zo leal एक तरीका यह होता है कि गुरु का रिण आप गुरु दक्षना दे के चुका सकते हैं या जो गुरु द्रोही है जो आपके गुरु का अपमान कर रहा है उसका वद करके या उसे समझा कर आप गुरु का रिण चुका सकते हैं या गुरु से जो भी आपने शिक्षा ली है उ इसलिए वह अपना गुरु रिंड चुका देंगे गुरु द्रोही को मार करके जो कि उनके हिसाब से लक्षमनची है अब आगे देखते हैं तो इस लाइम में क्या कह रहे है कि केवल विश्वा मित्र जी कौसिक तुमारे विनम्रता के कारण मैंने इसे छोड़ा है तो अभी अपने फरसे से काट कर मैं इसे अपने गुरु रिंड से मुक्त हो जाता श्रम थोड़े यानि की थोड़े को हिंदी से रिलेट कीजिए थोड़े की बहुत थोड़ी सी महनत में की मतलब मैं इस बालक को आसानी से मार कर गुरु रिंड से मुक्त हो जाता आगे देखते हैं गाधी सुनू कह हृदय हसी मुनही हरी यरे सूज आयमय खान ना उखमय अजहू ना भूज अभूज अब देखिए इसका वत्तव क्या है अब विश्वा मित्र जी सामने से कह नहीं रहे हैं वो अपने मन में सोच रहे हैं गाधी सुनू अब यहां पर आपको गाधी को टागेट करना है गाधी जो है वो विश्वा मित्र जी का ही दूसरा नाम है confused नहीं होना है परशुराम जी के भी कई नाम है परशुराम जी को परशुराम कहा गया है पोयम में साधु या मुनी कहा गया है भ्रिगुवंची कहा गया है उसी तरह विश्वा मित्र जी को विश्वा मित्र नाम से तो नहीं कहा गया है पर कौसिक नाम से संभोधित किया गय गाधी सुनू विश्वामित्र जी का नाम नहीं है सिर्फ गाधी उनका नाम है क्यों कि वो गाधी पुत्र थे मैंने यहां लिखा है गाधी पुत्र जो थे विश्वामित्र जी थे तो उनके पिता के नाम से उन्हें जाना जाता है जैसे राम जी को उनके बंच के नाम से यह सुनकर जो भगवान परशुराम ने पहले कहा था कि तुम्हारी विनमरता के कारण छोड़ा है नहीं तो बिना बिल्कुल भी मेहनत की अभी इस बालक को मार करके अपने गुरू रिंड से मुक्त हो जाता तो यह सब सुनकर के गाधी यानिके विश्वा मित्र जी अपने ह हसने लगे कि मुनही हरियरे सूज की जो मुनी है उन्हें सब हरा भरा ही दिख रहा है अब हरा भरा का क्या मतलब की सब कुछ आसान दिख रहा है कि अभी दो लाइंस का मतलब यह है कि विश्वा मित्र जी यह सोच रहे है कि परशुराम ची राम और लक्ष्मन जी को काफी ह यहां आने से पूर्व राम जी ने ताड़का नाम की असुर का भी वद्ध कर दिया है तो विश्वा मित्र जी इन शॉट अपने दिमाग में यह कह रहे हैं कि परशुराम जी इन्हें जिनें साधारन बालक समझ रहे हैं यह वास्तव में बहुत अच्छे योद्धा हैं और भी होते थे ही राम जी और लक्ष्मन जी भी तो अईमये खाण ना उखमये अजहू ना बुझ अभूझ अभूचा अब यह कह रहे हैं गाधी या कौसिक्या विश्वामित्र जी अमनिमन कह नहीं रहे हैं यह आप ऐसे लिग सकते हैं कि आपने आप से कह रहे हैं कि यह तो Ó गाय। अद्शLa राद चाने होगा कई लखन मुणी सीलु तुम्हारा कोश नहीं जान विदत संसारा अब लक्षमर जी कह रहे हैं भगवान पर्षुराम से के यू लखन यानकी लखन जी कह रहे हैं कि मुणी मुणी कौन यहां पे विश्वामित्र जी ने कि वो भी मुनी है पर परशुराम जी से लक्षमन जी बात कर रहे हैं ठीक है अब लक्षमन जी मुनी यान की परशुराम जी को क्या कह रहे हैं कहिए लखन मुनी सील तुम्हारा को नहीं जान विदित संसार की है मुनिवर आपके सील को सील यानि की विनम्रता को आपकी शक्ति क होता है सारा संसार कि आपके शील से आपकी विनम्रता से आपके सामर्थ से तो पूरा संसार परिचित है अब आगे देखते हैं निके माता पिता ही उरिन भाई निके और अपने माता पिता के रिंड से तो मुख्थ हो चुक है अब इसी का यह अर्थ है कि जैसा मैंने आपको बताया था पहले वाले संसार माता-पिता का भी होता है क्योंकि वह हमारा पालन करके हमें बढ़ा करते हैं तो तो पॉइंट लक्षमन जी पहले तो यह कहते हैं कि आपके शील से सामर्थ से आपकी विनम्रता से तो हम सब परिचित है सारा संसार परिचित है और आप अपने माता-पिता के रिंड्स से तो मुक्तो चुक हैं सिर्फ गुरी नहीं बचू किया है ना तो लक्ष्मण जी कह रहे हैं की जैसे करजा होता है for example की मैंने किسم को करजा दिया और उसने कई साल तक मुझे वापस नहीं दिया तो साल भर साल महीने दर महीने वह बड़ता रहता है तो लक्ष्मण जी कह रहे हैं कि आपने माथा पिता का रिंड तो चुका दिए गुरुरि'd जो आपने बहुत समय तो तो मेरे सर पर डाल दिया तो इक काम किजिए आपने गुरुरिंद बहुत समय से जङल तो उसका बयाज बढ़ गया होगा तो कितना बयाज है यह बता दीजे अभी तो यही कह रहे हैं कि दिन चली गए बयाज बढ़ बाढ़ा अब अनिय ब्यव वहीर एक सिकना अब अनिय ब्यव हरिया बोली तुरत देव मैं थेली खोली ब्यव हरिया इसे ध्यान जा समझे आधब वह हरिया ब्यव हरिया किसे कहते हैं एक तरह से किसी हिसाब किताब वाले को बुलाइए जो मतलब जोड के ब्याज तो बढ़ गया है ना दिन चली बहुत दिन बीट गया ब्याज बढ़ बाढ़ा मतलब बहुत बढ़ गया तो आप हिसाब किताब वाले को बुलाइए जितना हिसाब होगा तुरंद देव मैं थेली खोली जितना हिसाब होगा मैं अपनी थेली या अपना बटवा या अपनी पोटली खोल के दे दूंगा तो देखिए उन्होंने कितना व्यंगात्मग रचने से व्यंगात्मत तरीके से वह बार-बार भगवान पर्शुराम को नखेद रहें सुनी कटू बचन-कुठार्शुधारह हाय हाए सभा सभा पुकारह सुनी कटू बचन For Love Center को सुन करके किंके कडवे बचन भगवान अब बचन को हां कटू सुधारा हाए हाए सब सभापुकारा पर इस बार पहली बार तो चलो सिचुएशन इंटेंस थी इस बार लक्षमन जी ने जिस तरह से अपमान किया और इस बार जब लोने फर्सा उठा लिया भगवान परशुरामने तो जितने भी लोग थे उस अब हाए हाए उस करने लगे कि अब तो यह कुछ जाद ही हाए हाए सब सभापुकारा ब्रिगुबर पर्शु दिखा बहु मोही बिचारी बचोन रिप द्रोही अब लक्षमन जी भी क्रोध में आ जाते हैं अब तक परशुराम जी गुस्षे में बात कर रहे थे अब लक्षमन जी ब्रिगुवन्षी ंशे depths साधु मुनी पर्शु राम यह सब बंपर्शु राम के नाम है घ़ंग व्यक्रप्सु दिखा बहु मोही अब लक्षमन जी करोध में कह रहे है भगवान पर्शुराम से कि है ब्रिगुबरभर अपना अपना फर्सा मुझे दिखा रहे हैं ब्रिप का अर्थ होता है ब्रह्मचारी यहां मैंने लिखा है वहां जगान नहीं थी ब्रिप का अर्थ होता है ब्रह्मचारी अब लक्षमन जी कहते हैं जै कि मैं तो अब तक आपको ब्रह्मचारी समझ कर छोड़ रहा था लेकिन आप तो राज-द्रोही निकले अब यह जो राम जी और लक्षमन जी रगवण जैसे महान्ज सामराज्य के राजकुमार है तो इतने महान्ज सामराज्य है राज्य का अपमान करने वाला राजद्रोही होगा तो वह भगवान परशुराम को राजद्रोही की अब आगे देखते हैं इतना समझ में आए ना कि वो लक्षमाट जी गुस्से में आके बोलते हैं कि आप बार बार अपना फर्सा दिखा रहे हैं मुझे मैं तो आपको ब्रह्मचारी समझ कर अब तक छोड़ रहा था पर आप तो राजद्रू ही निकले अब लक्षमाट जी अभी भी गुस्से में और क्या कह रहा है कि मिले न कभू सुबट रन गाड़े सुबट शप्त का अर्थ होता है नंबर नाइन में डाला है वीर की लगता है आपको कभी कहा गया हां रन गाड़े रन का अर्थ यहां पर रन भूमी मतलब युद का शेत्र युद का मैदान की लगता है आपको युद मे कभी कोई महान युद्ध कोई सुबट युद्ध कोई वीर युद्ध कोई कहते हैं तुद्ऌ देफता घर्मर्ण को कहता है छो है वो ब्रहमा जी क को दूसरा नाम है तो चैनको कहा जाता आ एं कि द्विजChrist देफता घरई ये बाहर कि अप तो खर के बाहर ही नहीं निकलते हैं कि घरई के बाहर यानि कि आपको घर के बाहर घर के बाहर कहा ह्षाएं रन में यानि कि रन्ड भूमी में लगता है कभी मेरे जैसा सुभट चैसल वुषय दू मिला अनुचित कही सबु लोगु पुकारे रखुपती सैनी लखनु नेवारे कि अब इतना कुछ कह दिया लक्षमण जी ने परशुराम जी को ये तो कही था उन्होंने कि आप ब्याज बढ़ गया होगा थैली खोलिए मैं आप बुलाईए हिसाब किताब बाले को चलिए मैं दे अब घर में ही बोलने वाले लगते हैं तो अब इतना सब कुछ कहने के बाद अनुचित अनुचित ये सब जो जितने लोग थे वहाँ जितने राजाच है ओडियंस जो थी वो सब घबरा गये कि अब इतना कुछ बोल दिया अब तो युद्ध होई जाएगा अब जब बात हाद से कुछ जादा ही बाहर निकल गई तो रखुपति यानि कि राम जी ने लखनु निवारे निवारे मतलब उन्होंने कुछ कहा नहीं क्योंकि दो दिगच खड़े हैं उनके गुरु विश्वा मितर जी है पर उनका बीच में बोलना सही नहीं पर उनने आखों से इशा होता है आपको पता होगा अगनी प्रजवलित की जाती है आग जलाते हैं उसमें घी की तेल की और जो रखा जाता है वहां पर आहुती की सामगरी उसकी आहुती देते हैं खासकर घी और तेल के साथ जब आहुती देते हैं तो अगनी और प्रजवलित हो जाती है तो अब क् तरह से मेटाफर यूस किया गया इंगलिश का सोच यह इतना साल पहले भी पोएटिक डिवाइस थे यह बहुत पुरानी है लखन उत्तर आहूती लखन उत्तर यान की लक्षमन जी उत्तर यान की लक्षमन जी ने अभी-भी जो उत्तर दिया भगवान परशुराम को अभी- जो अगनी है जो यग्ये में जल रही है उसे आप कंपेर कीजिए भगवान परशुराम के क्रोज से गुस्से से और जो आहूती उन्होंने डाली हो आहूती क्या था जो उन्होंने बोला इससे पहले उन्हें राज-द्रोही कहा कह दिया आपको मेरे जैसा सुभट वीर भगवान परशुराम क्रिसानु यानि की बताया मैंने यग्ये का मंडफ है जिसमें आग जल रही है उसमें आहूती डाल दी आग बढ़ दे आहूती क्या है जो उन्होंने कहा मेरे जैसा वीरियुद्ध आपको मिला नहीं होगा आग क्या है परशुराम जी का क्रोध बरत देखी जल सम बचन बोले रखकुल भानू कि अब सिच्वेशन को बढ़ते वे देखकर जल सम सम जो शब्द है इसका अर्थ है समान जल के समान या जल के जैसे बचन बोले क्योंकि अब देखिए यहां पर भी पोईट डिवाई से पहले तो उन्होंने भगवान परशुरा जो आग सा बताया है तुलसीदास जी ने आहुती गई आग भड़क गई तो उसे शांत करने के लिए जल सम जैसे पानी जल को शांत कर देता है उसी तरह जल के समान शीतर प्यार विनम्रता से अब राम जी आ गया आगया गया लक्ष्मन जी यही थे पर्शुराम जी एही और उन्होंने situation को overtake किया, अब इसके आगे भी बहुत conversation हुई है, ये बालकांड का आधा हिस्सा भी नहीं है, जिनने नहीं पता है ये बालकांड का हिस्सा है, मैंने पहले वीडियो में बताया है, इसी वीडियो में बताया है, तो ये बालकांड का हिस्सा है, तो ये बालकां यह conversation के बारे में हैं बीच बीच में विश्वा मितर जी को लाया जाता है शुरुआत पर्शुराम जी कहते हैं कौसिक नाम से संभोधित करते हैं विश्वा मितर जी का एक और नाम जो है वह हाँ गाधी गाधी यानिकी वह गाधी जी के पुत्र थे इसलिए विश्वा मितर गाधी नाम से कहा गया है परिवार्म चीको देखकर Experimental अगल यह फूरा जय effort की सभष को समझना चिई और काफी वर्स्का घाय सभेट गर्यों कर सकते हिंदी से हाए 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 सब सबसभा पुकारा की सबसभा पुकारने लगी और जैसा मैंने का गुरु मंत्र या सबसे इंपोर्टन चीज जो है जो इस पूरी पोयम में वह यह है कि लंबे चौड़े मेlor इस वीडियो को देखिए की कविता की ये खासियत है कि हरना दूसरे लाइन से रिलेटटर है और हर लाइन में आपको कोई ना कोई राम देखेंगे जैसे देखिए बोलावा घोरा का लोगू बदजोगू सब्सक्रे व्यूर्टन में वह आपको सब दिखेंगो तो यह जो poem थी यह राम लक्ष्मन परशुराम संबाद है Class 10 CBAC Hindi के सबसे important poems में सेख मैं उमीद करता हूँ कि यह poem आपको समझ में आ गई होगी मैं आपको गुरु मंत्र दे चुका हूँ लंबा चौड़ा line देखे, लंबा चौड़ा meaning मत लिखे important keywords को target कीजिए यहाँ इस शब्द का यह मतलब है और जो भी meaning आप interpret कर पारें इमानदारी से लिख दीजिए घबराना बिल्कुल नहीं है और अगर characteristics पूछे जाते हैं exam में कि भगवान परशुराम जी की characteristics बताओ उनके characteristics क्या है वो क्रोधी है बाल ब्रह्मचारी है अपने गुरु का बहुत सम्मान करते हैं यह हमें कैसे पता है वो गुरुद्रोही बोल देते हैं उसे जिन्हों ने उनके गुरु या उनके शिव जी के धनुष को तोड़ा है ठीक है तो यह सब उनकी characteristics है लक्षमन जी की characteristics क्या क्या है या उनकी चरित्र की चारित्र विशेष्टा है क्या क्या यह एक्जाम आज question आ चुक है 2011 CBSC board paper में तो लक्षमन जी के चरित्र की विशेष्टा क्या है कि वो क्रोधी है वो भी क्रोधी है पर्शुराम जी बी क्रोधी ब्रात प्रेमी की यांकि ठोड़ि фильм को सहे नहीं है और उनके अपमान को सहे नहीं सकते हैं मुझान जी है कहाफी संतोष है DR शाज नहीं है और साती साथ जो लक्षमन जी है वो थोड़े कटू वचवादी है या उनकी लक्षमन जी थोड़े कडवे वचन बोलते हैं राम जी की तरह नहीं जो हमेशा विनम्र सुभाव से रहते हैं यह उनकी कुछ कि अभ्ध चवचा दो को अचे शो हमेशा box